वंदे मातरम। एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पर। हम लोग कल पढ़ चुके थे अपवर्तन तक, आज आप पहुंचे हैं अपवर्तन का नियम। अपवर्तन के दो नियम होते हैं। पहला नियम, जो आपतित किरण होती है, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होंगे। पहला नियम जो अपवर्तन का कहता है कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। क्लियर? आएंगे दूसरे नियम पर। दूसरे नियम में कह रहा है कि एक रंग के प्रकाश के लिए, यानी एक ही रंग के प्रकाश के लिए किन्हीं दो माध्यमों के बीच, किन्हीं दो माध्यमों के बीच अपवर्तन में आपतन कोण की ज्या मतलब साइन और अपवर्तन कोण की ज्या साइन वो भी होती, ज्या मतलब साइन ही है, के समानुपाती होती है। यानी एक रंग के प्रकाश के लिए किन्हीं दो माध्यमों के बीच अपवर्तन में आपतन कोण की ज्या अपवर्तन कोण की ज्या के समानुपाती होता है। ये अपवर्तन का दूसरा नियम था, इसे स्नेल का नियम भी कहते हैं। क्लियर? यानी जो अपवर्तन का दूसरा नियम है इसको हम लोग स्नेल का नियम भी कहते हैं। अब मान ले रहे हैं कि आपतन कोण आई तथा अपवर्तन कोण आर है। क्लियर? अब कह रहा साइन आई अनुक्रमानुपाती होगा साइन are के। ठीक, अगर हम ये प्रोपोर्शनल का साइन हटा रहे हैं तो होगा क्या, sine I equal to small n sine R, ठीक, या sine I upon sine R equal to n. N क्या है? ये एन एक अपवर्तनांक है, यहाँ ये नियतांक लिया गया था, ठीक, इस नियतांक को हम लोग कहेंगे अपवर्तनांक। कंफर्म हुआ? अपवर्तनांक जो होता है वो भी दो प्रकार का, अपवर्तनांक दो प्रकार का। पहला होगा सापेक्ष अपवर्तनांक, यानी जब अपवर्तनांक दो माध्यमों के बीच होगा, जैसे पानी और हवा के बीच हो गया, कांच और पानी के बीच हो गया, मतलब दो माध्यमों के बीच निकाला जाए, यानी अपवर्तनांक यदि दो माध्यमों के बीच निकाला जाएगा तो उसे सापेक्ष अपवर्तनांक कहेंगे।
अपवर्तनांक दो प्रकार का बताए, पहला सापेक्ष अपवर्तनांक, यानी अगर दो माध्यमों के बीच में अपवर्तनांक निकाला जाएगा तो सापेक्ष अपवर्तनांक होगा, और अगर निर्वात और किसी माध्यम के बीच में, यानी एक निर्वात रहे और दूसरा कोई माध्यम रहे, उसके बीच में निकाला जाएगा अपवर्तनांक तो वो निरपेक्ष अपवर्तनांक कहलाएगा। निरपेक्ष अपवर्तनांक क्या है कि जब अपवर्तनांक निर्वात और किसी माध्यम के बीच में निकाला जाएगा तो वह निरपेक्ष अपवर्तनांक होगा। अब जब अपवर्तनांक दो माध्यमों के बीच निकाला जाएगा तो वह सापेक्ष अपवर्तनांक होगा। क्लियर है? ठीक। अब बात आती है क्रांतिक कोण की, कि क्रांतिक कोण क्या है। जैसे हम बताए थे, ये मान लीजिए एक यहाँ सघन माध्यम ले ले रहे हैं, यहाँ सघन माध्यम हो जाएगा, यहाँ पे विरल माध्यम हो जा रहा है, विरल, और यहाँ एक हम ले ले रहे हैं अविलंब। अब प्रकाश की किरण जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में आएगी तो वह अविलंब से दूर हटेगी। अगर हम आपतन कोण का मान इतना बढ़ा दें कि अपवर्तन कोण ये नब्बे डिग्री, अविलंब के साथ में यहाँ पे नब्बे डिग्री बनाने लगे, अगर ये अविलंब के साथ में नब्बे डिग्री का कोण बनाने लगे, ऐसे आकर के इधर चली जाए ऐसे ये, तो यहाँ पे ये क्रांतिक कोण बनेगा। यानी आपतन कोण के उस मान को जिसके लिए अपवर्तन कोण नब्बे अंश हो जाए, यहाँ ये नब्बे अंश जब हो जाएगा तो ये जो हमारा कोण था ये कहलाएगा क्रांतिक कोण। आपतन कोण हमारा क्या कहलाएगा? क्रांतिक कोण कहलाएगा। कंफर्म। अब आता है बात पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन भी वैसे यानी क्रांतिक कोण का मान थोड़ा सा और अधिक कर दे, ठीक है, वह आपतन कोण, ठीक है, वो भी आपतन कोण ही है, लेकिन आपतन कोण का जो मान है अगर हम क्रांतिक कोण से थोड़ा सा अधिक कर दें, आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से थोड़ा सा अधिक कर दें, तब प्रकाश किरण परावर्तित होकर उसी माध्यम में लौट जाती है।
अगर हम आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक कर देते हैं तब प्रकाश किरण परावर्तित होकर उसी माध्यम में वापस लौट जाती है और इस क्रिया को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। जब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक हो जाए तब प्रकाश किरण परावर्तित होकर उसी माध्यम में वापस लौट जाती हैं। इस क्रिया को पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहेंगे। क्लियर? एक चीज और, ये हम क्रांतिक कोण जो बताए और पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ये दोनों चीजों के लिए ये कंपलसरी होगा कि प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में ही जा रही हो। क्रांतिक कोण का मान निकालना हो या पूर्ण आंतरिक परावर्तन निकालना हो, ये तभी संभव है जब प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही हो। ठीक, आता है नंबर prism का। prism क्या होता है? prism किसी कोण पर झुके हुए किन्हीं दो पृष्ठों के बीच स्थित पारदर्शी भाग होता है। ठीक, दो पृष्ठ है, मान लीजिए ये ऐसे है, ठीक, किन्हीं किसी कोण पर झुके हुए किन्हीं दो पृष्ठों के बीच स्थित पारदर्शी भाग prism कहलाता है। क्लियर? अच्छा, जिन पृष्ठों से प्रकाश का अपवर्तन होता है, जैसे मान लीजिए प्रकाश किरण इधर आई, ऐसे निकल के इधर निकल इधर निकल आई, तो ये दोनों पृष्ठ जो होते हैं, ये दोनों पृष्ठ क्या होते हैं? अपवर्तक पृष्ठ। ये दोनों पृष्ठ क्या होंगे? अपवर्तक पृष्ठ। और इनके बीच में जो कोण बनेगा, इन दोनों पृष्ठों के बीच में जो हमारा ये कोण बनता है यहाँ पे, ये ये अपवर्तक कोण या prism कोण कहलाता है। ठीक, इस कोण को हम कहेंगे अपवर्तक कोण या prism कोण। कंफर्म? अच्छा, prism की एक और विशेषता है कि prism के अंदर से जब कोई श्वेत प्रकाश प्रवेश करता है, या prism के अंदर जब कोई श्वेत प्रकाश प्रवेश करता है तो दूसरे भाग से सात रंग का प्रकाश निकलता है।
prism के अंदर एक कोई श्वेत प्रकाश प्रवेश किया और दूसरे भाग से जहां निर्गत होगा वहां वो सात रंग का प्रकाश निकलेगा। जैसे कौन कौन सा होगा? लाल, नारंगी, लाल हो गया, नारंगी हो गया, पीला है, हरा है, नीला है, जामुनी है, बैगनी है। अच्छा, इसे शार्ट में हम लोग बिबग्योर भी कहते हैं। बी आई बी, एक second, V I B G Y O R, V for violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। ये सात रंग के प्रकाश किरण निकलती है। ये prism की विशेषता भी कह सकते हैं इसको। अब नंबर आता है प्रकाश का प्रकीर्णन, कि प्रकाश का प्रकीर्णन क्या है। जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरती है, जो प्रकाश है किसी ऐसे माध्यम से गुजरती है कि जिससे जिसमें छोटे छोटे कण उपस्थित हों। जब प्रकाश की जो किरण होती है किसी ऐसे माध्यम से गुजर रही हो कि जहां पे छोटे छोटे कण उपस्थित हों, तब प्रकाश किरण उन कणों पर, तब प्रकाश की जो किरण है उन कणों पर प्रकीर्णन हो जाता, मतलब बिखराव हो जाता है वो। ठीक। बैगनी रंग का जो प्रकाश होता है उसका सबसे ज्यादा प्रकीर्णन होता है। जो बैगनी रंग का प्रकाश है उसका सबसे ज्यादा प्रकीर्णन होगा और लाल रंग का प्रकीर्णन जो है सबसे कम होता है। सबसे ज्यादा किसका? बैगनी का, और सबसे कम किसका? लाल रंग का होता है। जैसे प्रकाश की प्रकीर्णन का अगर हम एग्जाम्पल लेना चाहें तो हम कह सकते हैं कि आसमान का नीला रंग, जो आसमान हमें नीले रंग का दिखाई देता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही। खतरे का निशान जो होता है लाल रंग का किया जाता है, ये भी प्रकाश के प्रकीर्णन का एक एग्जाम्पल है। आइए चलते हम lense. lense क्या होता है? lense दो पृष्ठों से घिरा हुआ कोई पारदर्शी माध्यम होता है जिसका एक पृष्ठ या दोनों पृष्ठ गोलीय होते हैं। lense जो है ये दो पृष्ठों से घिरा हुआ कोई पारदर्शी माध्यम होता है जिसका एक पृष्ठ या दोनों पृष्ठ गोलीय होते हैं, वह lense कहलाता है। lense दो प्रकार का, पहला आता है उत्तल lense, उत्तल लेंस यानी कॉन्वेक्स लेंस। ये जो हमारा दिख रहा है ये कॉन्वेक्स लेंस है। इसमें देखिए क्या है विशेषता इसकी, ठीक, ये बीच में मोटा है, दोनों किनारे पे देखिए बीच में मोटा है और किनारे पर पतला है। उत्तल लेंस जो होगा वो बीच में मोटा होता है और किनारों पर पतला होता है। इसी का उल्टा होता है अवतल लेंस। अवतल लेंस देखिए बीच में पतला है और किनारे पर मोटा। अवतल लेंस यही है। ये क्या है देखिए, बीच में पतला है इसका भाग और दोनों किनारे पर मोटा है, दोनों किनारे पर मोटा है, बीच में ये पतला है। ठीक, ये हो गया हमारा अवतल लेंस। अवतल लेंस को हम अपसारी लेंस भी कहते हैं। जो हमारा अवतल लेंस है इसको अपसारी लेंस कहेंगे और उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहेंगे। अवतल को क्या कहेंगे? अपसारी, और उत्तल को कहेंगे अभिसारी लेंस। वो उत्तल लेंस होता है अभिसारी और अवतल होता है अपसारी। क्लियर? अच्छा, लेंस से संबंधित कुछ परिभाषाएं देख लीजिए। पहला है मुख्य अक्ष। लेंस के दोनों पृष्ठों के वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली रेखा को मुख्य अक्ष कहते हैं। जो लेंस होता है उसके दो पृष्ठ हैं, दोनों पृष्ठों के वक्रता केंद्र से होकर के एक रेखा गुजरेगी, उस रेखा को कहेंगे हम मुख्य अक्ष। क्लियर? अच्छा, इसके बाद चलेंगे प्रकाशिक केंद्र। प्रकाशिक केंद्र क्या होता है? लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित, लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित वह बिंदु जिससे होकर गुजरने वाली प्रकाश किरण अपवर्तन के पश्चात आपतित किरण के समांतर निकल जाती है। यानी लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित वह बिंदु जिससे होकर जाने वाली प्रकाश किरण अपवर्तन के पश्चात आपतित किरण के समांतर निकल जाती है, लेंस का प्रकाशिक केंद्र कहलाता है।
ये मुख्य अक्ष पर स्थित ही बिंदु होती है। फिर बात आती है मुख्य फोकस की। मुख्य फोकस चाहे उत्तल लेंस के लिए हो चाहे अवतल लेंस के लिए हो, दो हैं। पहला है प्रथम मुख्य फोकस। प्रथम मुख्य फोकस उत्तल लेंस के लिए देखिए पहले, वह बिंदु जिससे चलने वाली या जहां से चलने वाली प्रकाश किरण लेंस से अपवर्तित होने के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। क्लियर? वह बिंदु प्रथम मुख्य फोकस कहलाता है जहां से चलने वाली प्रकाश किरण लेंस से अपवर्तित होने के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है, वह उत्तल लेंस का प्रथम मुख्य फोकस कहलाता है। उसको हम लोग किससे प्रदर्शित करेंगे? एफ वन से। अब बात आती है कि अवतल लेंस के लिए प्रथम मुख्य फोकस क्या होगा। अवतल लेंस में भी वही चीज है, थोड़ा सा अंतर। वह बिंदु जिस पर प्रकाश किरणें आती हुई प्रतीत होती हैं, यहां कंफर्म नहीं है, यहां प्रतीत हो रही हैं, और लेंस से अपवर्तित होने के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती हैं। मतलब एक बिंदु है जहां से प्रकाश किरणें आती हुई प्रतीत हो रही हैं और लेंस से अपवर्तित होने के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती हैं, अवतल लेंस का मुख्य फोकस या प्रथम मुख्य फोकस कहलाता है। कंफर्म हुआ? अच्छा, चलिए द्वितीय मुख्य फोकस पर। द्वितीय मुख्य फोकस भी वही उत्तल लेंस के लिए पहले देखिए, कह रहा है कि समांतर आती हुई प्रकाश किरणें, उसी का उल्टा, समांतर आती हुई प्रकाश किरणें लेंस से अपवर्तित होने के बाद जिस बिंदु पर मिलती हैं, यानी ये समांतर आ रही थी, अपवर्तन के पश्चात किसी बिंदु पर मिली हैं, वह बिंदु जो है वो लेंस का, उत्तल लेंस का द्वितीय मुख्य फोकस कहलाएगा। और इसे किससे प्रदर्शित करेंगे? एफ टू से। आएंगे अवतल लेंस के लिए। अवतल लेंस के लिए देखिए, मुख्य अक्ष के समांतर आती हुई प्रकाश किरण लेंस से अपवर्तित होने के बाद जिस बिंदु से फैलती हुई प्रतीत होती है उसे अवतल लेंस का द्वितीय मुख्य फोकस कहते हैं।
मुख्य अक्ष के समांतर आ रही थी, अपवर्तन हुआ, ठीक, किसी बिंदु से ये फैलती हुई प्रतीत हो रही हैं, वह बिंदु द्वितीय मुख्य फोकस कहलाएगा। इसे एफ टू से प्रदर्शित करते हैं। क्लियर हो गया। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आप लोगों को कैसा लगा? हमें उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे तरीके से नोट्स बना रहे होंगे। जिसको भी कहीं भी कोई भी समस्या होगी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय।